तो अलो दोस्तो स्वागत है को नई वीडियो में तो भाई क्या होने वाला है आज की इस वीडियो में तो बहुत सारे अपडेट है जो मैं आपको देने वाला हूँ regarding New State Mobile इंडिया अब इसको New State Mobile इंडिया भोलेंगे क्योंकि भाई आप मैं इंडिया का प्रोग्राम जो है वो सारा चीज़ अलग चलती है तो इसको New State Mobile इंडिया भोलेंगे तो officially patch note वाला वीडियो जो है आपने देखी लिया होगा already लेकिन लेकिन इस वीडियो के अंदर में कुछ आपको अच्छी चीज़े कुछ special चीज़े मैं आपको बताने वाला हूँ तो भई वीडियो को सुरु से लेकर एंड तक जरूर देखना और कल रात हम live पे इसके regarding ली बात करी रहे थे कि भई लो एंड डिवाइस का क्या होगा तो thumbnail तो आपने देखी लिया होगा तो उसी के regarding सारी बात रहेगी जो अपडेट आया उसमें से main main update में आपको बता दूँगा और ओविसी बात है कि आप अगर आपको पूरे तरह से जितने भी अपडेट हैं वो सारे अगर जानने हैं तो आप official चैनल पे जाके देख सकते हो इंडिया वाले चैनल पे भी जाके देख सकते हो तो दिखाओ अपनी पावर और official पेज के भी सस्क्राइबर बढ़ा दो मेरे तो तुम बढ़ाते ही रहते हो तो उनके भी जाके जो आप सस्क्राइबर बढ़ा सकते हो तो क्या क्या इस अपडेट के अंदर आने वाला है तो सबसे पहले बात कर लेते हैं आउटफिट की दो तुम्हें सामने दिखाई दे रहा होगा विरकुल परपल कर लगा आउटफिट देखने में तो काफी जादा अच्छा है लेकिन मुझे सबसे जादा जो अच्छा लागा इसके हाथ में जो गन है ये वाली मुझे काफी जाद अच्छा लगी तो ये वाला आउटफिट तो मुझे काफी जाद अच्छा लगा और इसके हाथ में जो अयार गन है ये भी मुझे काफी जाद अच्छी लगी तो जैसी आएगा इसके बारे में मैं डिटेल में वीडियो बना दूँगा कि क्या क्या हमें सर्वाइवल पास के अंदर देखने को मिलेगा तो अब बात कर लेते हैं इसके इंपोर्टेंट अपडेट की हर एक अपडेट के अंदर गेम प्ले में जो अपडेट होते रहते हैं वो सारे आपको पीछे बैगरांड में दिखाई दे रहे होंगे चलते वे लेकिन अब बात कर लेते हैं लो एंड डिवाइस के बारे में तो वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ क्योंकि कल रात हम वाला है क्योंकि ये नेक्ट जनरेशन बैटल रोयाल गेम है इसके अंदर काफी सारे फीचर आपको देखने को मिलते हैं और अब ये काम कर रहे हैं लो एंड डिवाइस के लिए उप्टिमाजेशन के लिए क्लिए फिलाल के लिए भी तो है जिनके पास हाई एंड पास या जो भी गिव अवे करोगे वो कम से कम तो अगर आप किसी को भी अप्रीमें पास वगर आप भेजते हो किसी अपने दोसको अगर आप गिफ्ट कर रहे हो तो कम से कम भाई उसका प्लेयर का लेवल 20 होना चाहिए और 72 आवर से पहले वो आपका फ्रेंड होना इसके अंदर एक जो और चेंजिस है मुझे काफी अच्छा लगा कि अब गैलरी के अंदर आप जैसे लोबी के अंदर खड़े हो अपने फ्रेंड के साथ तो आपके पास जितनी भी गने हैं जितने भी गन के स्कीन है आप उनको एक साथ दिखा सकते हो आप दो तो अपने पास main gun रख सकते हो साथ में आपने साथ कोई pan भी रख सकते हो यए चोटा weapon ज्यसा वैपन आपको battle royale मैच में मत्वा घेलते हवे उतरते हुए जैसी आपके पास समय जो समान इकाता होता है वो सारा समान अब आप जो सिंपली बाशा मैं कहूं तो आप लॉबी में भी लेके आ सकते हो और कई भी जए लेके जा सकते हो आपके पास जो जो बड़ी बड़ी तकड़ी गने है वो भाई किसी को भी चमका सकते हो सो ओफ कर सकते हो तो यह चीजे मुझे काफी दाद अच्छे लगी क्योंकि इससे पहले यह फीचर किसी और बैटल रोयाल में वैसे नहीं है जो कि मुबाइल पे चलता है तो इसके बाद बात कर लेते हैं सर्वाइल पास के बारे में जो सर्वाइल पास आने वाला है तो यहा की आउटफिट इसके बिलने वाला है अगर आपका गरल करेक्टर है तो यह आपके लिए बी सही है और आगा कर सकते हो लेकिन बोईज करेक्टर कोाई आपकोई स्क्रीन पे दिखाया यहां होंगा देखने में तो ठीक ठाकी लग रहा है लेकिन मेरा इंटरस्ट सबसे ज़्यादा गन के उपर है तो अब बात कर लेते हैं एक और अपडेट की अगर इसके अंदर जो आप डिलिवरी ड्रोन मंगाते हैं तो उनकी स्पीड जो है वो इंकरीज हुई है साथ में जो डिलिवरी ड्रोन है अब आप उनने डिस्ट्रॉई भी कर सकते हैं उनकी जो डिवरीबिल्टी है उसको थोड़ा कम कर दिया गया है और अगली चीज की बात कर लेते हैं अगला है भाई ड्रॉप अला क्योंकि अब ऐसा होता है कि अगर आप गाड़ी चला रहे हो और आपके आसपास कही ड्रॉप कि रहा है तो आपका उस पे तना ध्यान नहीं जाता लेकिन अब इनोंने जो ड्रॉप है उसको काफी दादा इंक्रीस कर दिया है मल्टिपल कर दिया मत्तब आपको उसके साथ कंटेनर भी देखने को मिलेंगे और आप जो है ट्रॉइ के अंदर हो में भी शायदा अकिंता के अंदर दो बाउंटी रोयाल में जिस तरह से ये ड्रॉन ड्रॉप आते हैं जो लूट क्रेट आती है जो ड ज्यादा समान भी देखने को मिलेगा तो अगर आपके अंदर डर नहीं है और आप ड्रॉप लूट सकते हो आप प्रो प्लेयर हो तो आपके लिए बड़ा ज्यादा इजी हो जाएगा इसको लूटना तो ये अपडेट मुझे काफी ज्यादा अच्छा लगा वैसे इसके आपको भाई M11 की जो है कार्टूम टाइप है जिसमें आपको इमोजी वगरा देखने को मिलेंगे परसुट आपको देखने को मिलेगा इसके अंदर को M416 की एक स्कीन एक पैन की स्कीन और अपको देखने मिलने वाली है तो ये भी मुझे काफी जादा अच्छा लगा वै 2GB, 3GB RAM, सबसे पहले तो मैं बता दूँ कि आपके लिए बहुत ही अच्छी ख़बर है कि आप आप जो है इस गेम को easily जो है अपने फोन में खेल सकते हो, तो यहाँ पे एक option दिया है कि अगर आप light वाला option करते हो, तो वहाँ पे आपको एक और option मिलता है जिसका नाम है detail, तो detail वाले option में अगर आप light option करते हो, तो उसमें detail में भी काफि सारे option है, detail में आपको low detail चाहिए, medium detail चाहिए या फिर high detail चाहिए, तो यह option आपको देखने को मिलते हैं, अगर आप light वाले ग्राफिक करोगे, light और frame rate जो है वो low हो जाएगा, और उसके बाद जो है आपको, आप enemy का जो outfit है, उसको remove कर सकते हो, और skin remove कर सकते हो, इसको आप off और on कर सकते हो, लेकिन अभी यह update आपको गेम के आने के बाद ही पता चलेगा, कि यह work किस तरह से करता है, क्योंकि जिस तरह इन्होंने यहाँ पे लिखा है, remove enemy outfit and skin, तो इसका मतब यह है कि यह उसके सारे कपड़े उतारने वाले है, कि क्या करने वाले है, तो वो तो भाई देखने के बाद ही पता चलेगा, लेकिन जो इन्होंने यह detailing वाला option डालाने, इसके अंदर low, medium, high, तो यह आपके लिए काफी जदा अच्छा है, क्योंकि आपके phone की performance के हिसाब से पहले तो यह automatically render कर लेगा, जो भी आपके रहेगी, लेकिन उसके बाद भी अगर आपको जो है, इस चीच को adjust कर सकते हो, तो काफी सारे phone के अंदर यह जो game है, अब जो जिसको नहीं दिखाता था, device not supported दिखाता था, जिसको अब उसके device के अंदर device supported दिखाएग device के अंदर आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन अगर कुछ लोगों के device के अंदर यह अभी भी device not supported आएगा, तो मैंनको यह बोलूँगा कि थोड़ा आपको रुखना पड़ेगा, क्योंकि Android के अंदर काफी सारे model होते हैं, तो उसके बाद थोड़ा time इस चीच को होने में लगता है, और अब मैं यह भी बता दू कि जिन लोगों के device में अभी सपोर्ट हो रहा है और डाउनलोड हो रहा है, और अगर अभी भी थोड़ी बहुत प्रॉलम आ रही है, तो time के साथ साथ यह धीर धीरे करके adjust हो जाएगा, तो इस वाले update के अंदर यही सब था, जिसके आपको वीडिया अच्छा लगा होगा, अगर आपको वीडिया अच्छा लगा है, तो भाही वीडियो को like जरू कर देना, share कर देना, अपने दोस्तों के साथ, और future में ऐसे ही बहुत सारी वीडियो चैनल के ओपर आते रहेंगे, regarding newstate के, regarding VGMI के, और बो और भी काफी सारी information आपको चैनल के उपर मिलते रहेगी तो मिलते हैं नहीं वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यार बाई